हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो के अंदर हम लोग FINANCIAL AWARENESS देखेंगे और FINANCIAL AWARENESS आएगा scale 1, scale 2, scale 3। Scale 2 का आप चाहे GBO ले लें या IT officer ले लें या किसी भी और एग्ज़ाम के अंदर, बैंकिंग एग्ज़ाम के अंदर भी इस तरह का FINANCIAL AWARENESS का सवाल पूछा जाता है। अब जो सवाल पूछा जाता है वो किन सब्जेक्ट से, किन टॉपिक से आपसे पूछा जाता है, पहले एक बार टॉपिक देख लेते हैं FINANCIAL AWARENESS के लिए। हिस्ट्री ऑफ इंडियन बैंकिंग पूछा जाता है। अभी के टाइम पे इंडियन बैंकिंग पोस्ट 1947, पोस्ट इंडिपेंडेंस, आज के टाइम पे बैंकिंग से पूछा जाएगा, जैसे कौन सा बैंक कब सेटल हुआ, कौन से बैंक में चेयरमैन कौन है, कौन सा बैंक का स्लोगन क्या है, कौन सा बैंक का हेडक्वार्टर का, इस तरह के जो याद करने वाले क्वेश्चन है, रट्टा मारने वाले क्वेश्चन है, वही आते हैं वहाँ पर। इसके अलावा फुल फॉर्म पूछा जाता है। अगर आप किसी भी एग्जाम का देखें, FINANCIAL AWARENESS बैंकिंग सेक्टर की बात कर रहा हूँ, चाहे PO हो या Scale 2 हो, कहीं से भी फुल फॉर्म पूछा जाता है। जैसे कोई भी आपको एक टर्म दे दिया जाएगा और वहाँ पर आपसे पूछा जाएगा इस टर्म का फुल फॉर्म क्या होगा, जैसे आरटीजीएस का फुल फॉर्म क्या है, या इस तरह कुछ भी जो कि बैंकिंग और फाइनेंस सेक्टर से रिलेटेड हो। गवर्नमेंट, गवर्नमेंट स्कीम जो सरकार की योजनाएँ हैं उससे रिलेटेड सवाल पूछे जाते हैं। Current affairs, current affairs related to मतलब इकोनॉमिक्स, जो भी होगा इकोनॉमिक एक्टिविटी से रिलेटेड ही, FINANCIAL AWARENESS से रिलेटेड ही, जो कौन सा बैंक कहाँ मर्ज हो रहा है, कौन सी कंपनी ने किस कंपनी को ख़रीदा, कि सरकार ने कौन सी योजना लॉन्च की, समथिंग रिलेटेड टू इकोनॉमिक्स होना चाहिए। यूनियन बजट, बजट में सरकार ने कौन सी स्कीम लॉन्च की, इस तरह के सवाल। इसके अलावा मॉनेटरी पॉलिसी से सवाल आता ही आता है, ठीक है, आप वो सब मॉनेटरी पॉलिसी के जितने टर्म्स हैं उसको याद करके जाएं। मनी मार्केट, कैपिटल मार्केट, इससे अक्सर सवाल पूछे गए हैं। इकोनॉमिक सर्वे, जैसे इकोनॉमिक सर्वे जो इस साल का होगा 2020 वाला, उसको आप अच्छी तरह से देख के जाएंगे अगर आप 2020 में एग्जाम देने जा रहे हैं। तो अभी हम लोग चलेंगे, ये तो, तो आपने टॉपिक्स देख लिए। ये मैं इसलिए बोल रहा हूँ आपको इन्हीं टॉपिक्स से आता है क्योंकि बाज़ार में, मार्केट में कई तरह की किताबें अवेलेबल हैं, पर वो किताबें परफेक्ट नहीं हैं क्योंकि वो इधर उधर की चीज़ें भी आपको पढ़ाती हैं। अगर जो टॉपिक मैंने आपको यहाँ अभी अभी बोला, ये सारे टॉपिक अच्छी तरह से कवर करेंगे तो आप 40 में 30 या उससे भी ऊपर स्कोर कर सकते हैं, क्योंकि सवाल ही इन्हीं टॉपिक से आता है। आप पढ़ने को इकोनॉमिक्स की कोई भी किताब पढ़ लें पर वो इर्रेलेवेंट हो जाएगा, सवाल इन्हीं टॉपिक से के अंदर से आता है। बैंकिंग एग्ज़ाम अगर आप देने जा रहे हैं तो FINANCIAL AWARENESS में ये सारे टॉपिक करके जाएं। आज मैं आपको हिस्ट्री ऑफ इंडियन बैंकिंग करवा रहा हूं इस वीडियो के अंदर। तो चलते हैं पहले टॉपिक पे। पहला जो हमारे सामने सवाल है, जो पॉइंट वाइज मैंने लिख दिया है, आपको याद करना है, आप इसको नोट डाउन भी कर सकते हैं।
अपनी तरफ से मैं कंटेंट तैयार कर रहा हूँ, जितने भी टॉपिक मैंने आपको बताए सबका कंटेंट तैयार करूँगा और ये इनफ होगा आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए। Till seventeen century India has no formal banking. सत्रहवीं शताब्दी की बात हो रही, वहाँ पर फॉर्मल बैंकिंग नहीं थी। अठारहवीं सेंचुरी में 1770 में बैंक ऑफ हिंदुस्तान, जो कि देश का पहला बैंक था, वो खुला। बैंक ऑफ, बैंक ऑफ हिंदुस्तान अठारह सौ उनतीस में इसको लिक्विडेट कर, लिक्विडेट कर दिया गया। प्री इंडिपेंडेंस में आपको इंडिपेंडेंस से पहले 600 बैंक अलग-अलग टाइम पर रजिस्टर हुए, पर उसमें से कुछ ही हैं जो कि सर्वाइव हो सके। बैंक ऑफ कलकत्ता 1806 में ये बना bank. This bank was open by, open to fund General Wellesley for war against Tipu Sultan. ठीक है, वेल्सली को फंड करने के लिए, ताकि टीपू सुल्तान जो मैसूर की जो जंग थी उस जंग के लिए इस बैंक को इस्टेब्लिश किया गया था ताकि फंडिंग ना रुके। 1806 में नाम था बैंक ऑफ कलकत्ता। यही बैंक बाद में 1809 में बैंक ऑफ बंगाल बन गया, रीनेमिंग हो गई। बैंक ऑफ कलकत्ता का जो ब्रांच था उस टाइम पे पटना, रंगून, मिर्ज़ापुर, वाराणसी और जो कलकत्ता में इसका हेडक्वार्टर ही था। इसके अलावा इसके पटना, रंगून, मिर्ज़ापुर और वाराणसी में ब्रांच थे। जिस तरह के टॉपिक पॉइंट पूछे गए हैं वही मैं आपको बता रहा हूँ। At the time presidency government open two more banks, banks of Bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास 1840 में। आपको ये साल ज़रूर याद रखना है, बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास का। बैंक ऑफ कलकत्ता 1806, बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास तीनों मर्ज हो गया 1922 में और बन गया Imperial Bank of India. Bank of Bengal, Bank of Madras and Bank of Bombay were recognised banks from East India Company and they were called presidential banks. ये पॉइंट आपको याद रखना है। इसके अलावा कई जो उस टाइम के जो राजे राजवाड़े थे उन लोगों ने भी कई बैंक्स खोले थे, पर वो बैंक उनमें से ज़्यादातर बैंक ज़्यादा दिन तक नहीं चले। पर जो ईस्ट इंडिया कंपनी के जो तीनों बैंक थे ये बाद में बैंक ऑफ बॉम्बे, कलकत्ता और मद्रास, ये तीनों बैंक मिलके इंपीरियल बैंक बने और बाद में ये बैंक, बैंक एसबीआई बन गया 1955 में। आप यहाँ पर देख सकते हैं J M Keynes is the founder of Imperial Bank of India, ये नाम आपको याद रखना है। From 1921 to 1935 this bank acted as central bank of India. ठीक है, आरबीआई के एग्जिस्टेंस में आने से पहले इंपीरियल बैंक जो था वो इंडिया के सेंट्रल बैंक के तौर पे काम कर रहा था। Imperial Bank of India renamed as State Bank of India 1955 में, आपको साल याद रखना है। नाइनटीन सेंचुरी में Kolkata was capital as well as business hub of India. ठीक है, numerous private banks of European countries set their branch at Kolkata. उन बैंकों के नाम देखिए जो कि मेनली यूरोपियन बैंक्स होते थे। कलकत्ता देश की राजधानी थी, देश का इकोनॉमिक कैपिटल था, वहाँ पर कई सारे यूरोपियन बैंक के बैंकों के ब्रांच खुलने लगे थे। 19वीं शताब्दी की बात हो रही है। इलाहाबाद बैंक 1865 में एक ग्रुप ऑफ यूरोपियंस ने बनाया। ये बिल्कुल फ्लो में उसी तरह से जाएगा स्टेप बाय स्टेप।
औध कॉमर्शियल बैंक 1881 में फैज़ाबाद यूपी में इसको सेट किया गया। ये इंडियन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स, जो पूरी तरह से इंडियन बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स वाला ये पहला बैंक था। अठारह सौ चौरानवे में पीएनबी आया, लाहौर में इसको इस्टेब्लिश किया। लाला लाजपत राय इसके इस्टेब्लिशमेंट में जो मेंबर जो शामिल थे उनमें से एक थे लाला लाजपत राय, इस बैंक को इस्टेब्लिश करने के पीछे थे। और अठारह सौ चौरानवे आपको याद रखना है और लाहौर आपको याद रखना है। 1906 से 1911 में के बीच में देश में कई बैंक खुले जो कि स्वदेशी मूवमेंट से इंस्पायर्ड थे। देखिए मैं हिंदी में बोल रहा हूँ अपनी तरफ से और अंग्रेजी में वहाँ पर लिखा हुआ, इसको आप अपनी तरफ से तरफ से आप पढ़ सकते हैं, नोट डाउन कर सकते हैं। तो स्वदेशी आंदोलन से प्रेरित होकर के 1906 से 1911 के दरमियान में कई बैंक खुले। Bank that came up inspiration from Swadeshi movement were, कौन कौन से बैंक थे उनके नाम यहाँ पर लिखे हुए हैं। अचानक से बूम हो गया, जो कि पूरी तरह से इंडिजीनियस बैंक बनाने का जो एक कोशिश था कि उसमें पूरा इंडियन कंट्रोल हो, लोकल इंडियन बिजनेसमैन उसके पीछे थे। नाम आप देख पा रहे हैं, Bank of India, Corporation Bank, Indian Bank, Bank of Baroda, Canara Bank, Central Bank of India, ये सारे बैंक थे। Earlier bank establish in India mainly by Europeans, ज़्यादातर जो यूरोपियन बिजनेसमैन थे या जो वहाँ के बैंक थे उन्हीं का यहाँ पर कंट्रोल था। Four nationalisation and a private bank came from coastal Karnataka, है ना, कोस्टल तटीय कर्नाटक से आज के टाइम पे जो चार सरकारी और एक प्राइवेट बैंक है वो वहाँ से आते हैं और यही कारण है इसको क्रेडल ऑफ इंडियन बैंकिंग कहा जाता है। Many banks were established while more than that failed in India, बहुत सारे बैंक बने उस पर उससे ज़्यादा फेल हो गए during First World War and Second World War. इस बात को आपको याद रखना है कि फर्स्ट वर्ल्ड वार 1914 की बात है, जब इंडिया में सबसे ज़्यादा 42 बैंक फेल हुए थे और 600 से ऊपर बैंक जो थे जो इंडिया में खुले उनमें से अब गिनती के ही हैं जो अब सर्वाइव कर रहे हैं। मतलब ज़्यादातर मोर देन 90% फेल हो चुके और सिंगल लार्जेस्ट ईयर जब सबसे ज़्यादा बैंक फेल हुआ वो 1914 का साल था जब 42 बैंक फेल हो गया था। अगले पॉइंट पर चलते हैं, RBI was establish in 1935 but nationalise in 1949। 35 में उसको एस्टैब्लिश किया गया और नेशनलाइज किया उन्नीस सौ उनचास में। आरबीआई एक्ट जो था 1948, देखिए आरबीआई का भी दो एक्ट है, एक उसको एस्टैब्लिश करने के लिए एक एक्ट आया, एक उसको नेशनलाइज करने के लिए एक्ट आया, तो इसमें कभी कंफ्यूज नहीं होना है। Details of various banks that were established after inspiration from Swadeshi movement. देखिए Catholic Syrian bank private bank है, 1920 में बना, हेडक्वार्टर इसका त्रिशूर में। ये सारे वो बैंक हैं जो कि स्वदेशी मूवमेंट से इंस्पायर होकर के बने। साउथ इंडियन बैंक उन्नीस सौ उनतीस में एस्टैब्लिश हुआ, हेडक्वार्टर त्रिशूर केरला में। Bank of India headquarter Bombay में 1906 में ये बैंक बना। हेडक्वार्टर और किस साल में ये एस्टैब्लिश हुआ, अभी हम लोग यहीं पर हैं। बाद में हम एक और क्रिएट करेंगे, करूँगा मैं कंटेंट, उसके अंदर स्लोगन, बैंक का चेयरमैन, एमडी, इस तरह की, क्योंकि इस तरह के सवाल भी पूछे गए हैं। कॉरपोरेशन बैंक मैंगलोर इसका हेडक्वार्टर था, 1906 में ये भी बना।
Indian bank headquarter Chennai में 1907 में ये बना। बैंक ऑफ बड़ौदा बड़ौदा वडोदरा गुजरात में स्टैब्लिश हुआ 1908 में। कैनरा बैंक बैंगलोर में हेडक्वार्टर है 1906 में स्टैब्लिश हुआ। Central bank of India Bombay में हेडक्वार्टर है 1911 में इसका एस्टेब्लिशमेंट हुआ। Formation of above written banks ended dominance of foreign foreigners in Indian banking system. ये जितने भी स्वदेशी आंदोलन से जितने भी बैंक निकल के आए, जिनका जिक्र अभी मैंने किया आपके सामने, इन बैंकों के बनने के बाद क्या हुआ, जो फॉरेनर जो बैंक जो यहाँ इंडिया में खुले हुए थे फॉरेन बैंक, उनका डोमिनेंस कम गया, उनकी प्रभुत्व जो थी वो कम गई। अगले पॉइंट पर हम लोग चलते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अभी तक मैंने आपको उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले पहले इंडियन बैंकिंग में क्या था उसका मैंने आपको करवा दिया। जो भी बातें हुई उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले की बैंकिंग पर, उसका आप साल याद रखिए और हेडक्वार्टर याद रखिए। कुछ बैंक के नाम जैसे औध कमर्शियल बैंक है या बैंक ऑफ कलकत्ता है, कौन से साल में बना, कहाँ उसका हेडक्वार्टर था, इस तरह की चीज़ें आप याद रखिए। जो कुछ मैंने अभी तक आपको करवाया उसमें सिर्फ रट्टा मारने वाली चीज़ है। दस मिनट हो चुका है इस वीडियो को, अब वीडियो को यहीं ख़त्म करते हैं। अगला वीडियो बनाएंगे उसमें उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद का एक्सप्लेन करेंगे और जितना भी टॉपिक मैंने आपको वीडियो के शुरुआत में दिखाया, हर एक टॉपिक पर वीडियो बनाएंगे और हर एक का अच्छा क्वालिटी कंटेंट जैसा एग्जाम में आता वैसा ही करेंगे। अभी के लिए जितना अभी तक मैंने वीडियो में दिखाया उसको आप नोट डाउन कर सकते हैं। अभी के लिए बस इतना ही। अगर आपने scale two, scale one, scale three कोई भी एग्जाम देना है, चाहे आपका GBO हो, IT officer हो, कुछ भी हो, आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और वीडियो को शेयर कर दें। Thank you.